अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, welcome to my YouTube channel. कैसे हैं आप सब लोग? आज की जो हमारी video है ये एक tutorial है, एक इंफॉर्मेशनल video है। बहुत सारे दोस्तों का ये क्वेश्चन होता है Payoneer का account कैसे बनाया जाए और कौन सी कैटेगरी चूज़ की जाए। तो शुरू करते हैं हमारी इस video.
दोस्तों आपने अपने ब्राउज़र को ओपन कर लेना है, गूगल क्रोम है या कोई भी ब्राउज़र है आपके पास, उसमें Payoneer डॉट कॉम को ओपन करना है। आपने गेट स्टार्टेड पे क्लिक करना है। गेट स्टार्टेड पे क्लिक करने के बाद आपके पास ऑप्शन आ जाती हैं। सबसे पहली ऑप्शन आपके पास आती है कि फ्रीलांसर, सर्विस प्रोवाइडर और स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस। उसके पास दूसरी ऑप्शन है ऑनलाइन सेलर हैं या ड्रॉप शिपर हैं आप। इसके बाद तीसरी ऑप्शन आ जाती है आपके पास एफिलिएट और डिजिटल मार्केटर, एफिलिएट मार्केटिंग करते हैं या डिजिटल मार्केटिंग करते हैं। फोर्थ ऑप्शन आ जाती है कि वेकेशन रेंटल होस्ट हैं आप, या फिर एक और ऑप्शन हमारे पास पांचवी ऑप्शन है Individual की। लास्ट ऑप्शन हमारे पास आती है Individual की। अब हम इन ऑप्शन को बारी बारी देखेंगे कि सब ऑप्शंस में है क्या क्या। फ्रीलांसर, सर्विस प्रोवाइडर और स्मॉल एंड मीडियम बिजनेस की अगर हम ऊपर क्लिक करते हैं तो get paid by international client और फ्रीलांस मार्केट। इसका मतलब ये है कि हम अपने इंटरनेशनल क्लाइंट से जो आपके लोकल कंट्री में नहीं है, Pakistan के अंदर नहीं है, आप उनसे पेमेंट लेना चाहते हैं किसी भी सर्विस के लिए जो आप प्रोवाइड कर रहे हैं उनको, या आप फ्रीलांस मार्केट प्लेस फाइवर हो गया, अपवर्क हो गया, इस तरह की जितनी मार्केट प्लेस हैं वहाँ से आप पेमेंट लेना चाहते हैं अपने क्लाइंट से वाया इन मार्केट प्लेस, तो आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। नेक्स्ट ऑप्शन हमारी है ऑनलाइन सेलर और drop shipper, get paid by e commerce market place. इसका मतलब ये है कि आपकी जितनी भी E-Commerce Marketplace हैं, जैसे कि ईबे हो गई, जैसे कि अमेज़ॉन हो गई, आप इनसे पेमेंट्स ले सकते हैं Payoneer के थ्रू। स्पेशली अमेज़ॉन के लिए Payoneer का account चलाया जाता है Pakistan के अंदर, तो आप इस ऑप्शन को सिलेक्ट कर सकते हैं। इसी तरह नेक्स्ट ऑप्शन हमारी ये है एफिलिएट और digital marketing, get paid by publisher network और प्लेट एंड प्लेटफॉर्म्स। इसका क्या मतलब है कि डिफरेंट डिफरेंट जो एफिलिएट मार्केटिंग के लिए वेबसाइट्स हैं, जैसे कि अमेज़ॉन एफिलिएट मार्केटिंग है या कोई भी एफिलिएट मार्केटिंग आप करते हैं, तो आप उन नेटवर्क से, उन प्लेटफॉर्म से आप पेमेंट ले सकते हैं Payoneer के थ्रू। फिर हमारे पास ऑप्शन आ जाती है get paid by vacation rental sites. अगर आप अपनी प्रॉपर्टी या अपनी सर्विसेज कोई भी रेंटल साइट्स के ऊपर आप लिस्ट करते हैं, वहाँ से जो आपकी पेमेंट है आप Payoneer के थ्रू ले सकते हैं। तो वेकेशन रेंटल होस्ट की ऑप्शन आप जब चूज़ करेंगे जब आपके पास कोई प्रॉपर्टी या कोई भी ऐसी सर्विस जो आप रेंटल साइट्स के ऊपर ऑफर कर सकते हैं, आप उनको प्रोवाइड करें। अगर आपको इन सारी ऑप्शन में से कोई भी ऑप्शन समझ नहीं आती कि आपने account बनाने के टाइम पे कौन सी ऑप्शन को चूज़ करना है, तो बहुत सिंपल है, आप Individual ऑप्शन को सिलेक्ट कीजिए। इसके अंदर देखिए कि हमारे पास सबसे पहली ऑप्शन है get paid by international clients और मार्केट प्लेस। हर किस्म का इंटरनेशनल क्लाइंट हम इसके अंदर कवर कर सकते हैं, हर किस्म की मार्केट प्लेस को हम इसके अंदर कवर कर सकते हैं। अमेज़ॉन हो गई या कोई भी मार्केट प्लेस E-Commerce की हो गई।
इसके बाद फिर हमारे पास सेकंड ऑप्शन आ जाती है send and receive money between friends and family. अगर आपने इस अकाउंट को बिज़नेस के तौर पे यूज़ नहीं करना, freelancing के लिए यूज़ नहीं करना, मार्केट प्लेस के लिए यूज़ नहीं करना, तो आप इसको सिर्फ अपने दोस्तों और फैमिली फ्रेंड्स के साथ पेमेंट्स Transfer करने के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो आप इसको रजिस्टर करने के लिए सेकंड ऑप्शन को यूज़ करेंगे। और अगर आपको Payoneer का प्रीपेड कार्ड चाहिए तो आप थर्ड ऑप्शन को चूज़ कर सकते हैं, ऑर्डर अ प्रीपेड कार्ड। इसके लिए भी ऑटोमेटिकली आपका अकाउंट तो क्रिएट होगा ही, लेकिन आप एक Payoneer का प्रीपेड कार्ड भी ऑर्डर कर रहे हैं, ठीक है। तो ये सारी ऑप्शंस हैं इसके अंदर। अब हम पहली ऑप्शन को चूज़ करते हैं। हम एज एन Individual ही रजिस्टर करने जा रहे हैं क्योंकि इसके अंदर हमारे पास इंटरनेशनल क्लाइंट्स और मार्केट प्लेस सब कुछ कवर होगा। तो हम पहली ऑप्शन के ऊपर क्लिक करते हैं। हमारे पास नेक्स्ट पेज आता है जिसके ऊपर हमारे पास फिर वो कंप्लीट हमें डिटेल बता रहा है कि ये ऑप्शन चूज़ करके आप क्या बेनिफिट ले सकते हैं या इस अकाउंट के राइट्स क्या हैं freelancing के लिए, एजेंसी और सर्विस प्रोवाइडर के लिए, getting paid by client via और वाया मार्केट प्लेस, ठीक है। फिर देखिए नीचे थोड़े से उन्होंने उसको एलेबोरेट किया है, get paid by leading market place including Upwork, Fiverr, Getty Image and more. आप अपनी किसी भी जो लीडिंग मार्केट प्लेस है वहाँ से पेमेंट्स ले सकते हैं। फिर सेकंड उन्होंने लिखा है get paid by your global clients. आप अपने ग्लोबली जितने क्लाइंट्स हैं वहाँ से पेमेंट ले सकते हैं Payoneer के through. Withdraw your earnings to your local bank account at low rates. आप Pakistan के अंदर, आप अपने लोकल कंट्री के अंदर, अपने local bank के अंदर लो रेट्स के ऊपर अपनी करेंसी में पेमेंट withdraw कर सकते हैं, पेमेंट Transfer कर सकते हैं अपने Payoneer account से। फिर इसमें इन्होंने लिखा है withdraw funds at ATM funds. आपके पास अगर Payoneer का डेबिट कार्ड है, प्रीपेड कार्ड है, तो आप किसी भी वन लिंक एटीएम से जाके पेमेंट withdraw करवा सकते हैं अपने इस अकाउंट से। उसकी एक फ़ीस अलग है, बेहतर है आप अपने local bank में पेमेंट को Transfer करें और फिर अपने उस अकाउंट के एटीएम को यूटिलाइज़ करें, ये बेहतर ऑप्शन है। लेकिन अगर एमरजेंसी में आपको फौरी तौर पे कैश चाहिए, आप उस कार्ड को भी, प्रीपेड कार्ड को भी यूज़ कर सकते हैं जो Payoneer के थ्रू आप लेते हैं, तो वो भी आप इजीली किसी भी एटीएम से यूज़ कर सकते हैं। Pay your suppliers and sub contractor for free. आप अपनी पेमेंट्स को Payoneer से Payoneer Transfer कर सकते हैं फ्री में। आप अपने सप्लायर्स की पेमेंट्स कर सकते हैं, सब कॉन्ट्रैक्टर्स की पेमेंट कर सकते हैं। तो ये सारी उन्होंने की फीचर्स यहाँ पे लिख दिए हैं आपके लिए कि इस अकाउंट को बनाने के, रजिस्टर करने के आपको क्या फ़ायदे हासिल हो सकते हैं। तो आ, हम अब रजिस्टर के ऊपर क्लिक करते हैं। जैसे ही हमने रजिस्टर के ऊपर क्लिक किया, हमारे पास ऑप्शन आ गई Individual, और company, select your business type. अगर आप Individual हैं तो आप Individual सेलेक्ट करेंगे। अगर आपने बिजनेस रजिस्टर नहीं किया हुआ और आपके पास ट्रेड लाइसेंस नहीं है, डॉक्यूमेंटेशन नहीं है कंपनी की, तो आप Individual ही सिलेक्ट करेंगे। अगर आपके पास कंपनी डॉक्यूमेंटेशन है, आप एज अ कंपनी रजिस्टर करना चाहते हैं तो आप कंपनी के ऊपर रजिस्टर कर सकते हैं। हम अभी एज एन Individual इसको रजिस्टर करने जा रहे हैं। हम इसके ऊपर जो सिलेक्शन की है Individual की की है, तो उसी के हिसाब से हमारा फॉर्म फिल होगा। फर्स्ट नेम है, आपने इस चीज़ को ध्यान में रखना है कि आपने कोई भी इंफॉर्मेशन इसमें गलत नहीं डालनी। पहला नाम, आखिरी नाम, फर्स्ट नेम और लास्ट में आपने करेक्ट डालना है। आपने अपने डेट ऑफ बर्थ की सिलेक्शन वही करनी है जो आपके लीगल डॉक्यूमेंट्स के ऊपर है। अगर आपके पास ऑलरेडी अकाउंट है जिस ईमेल के ऊपर आपको Payoneer इजाज़त नहीं देता आप दोबारा अकाउंट बनाएं, आप दूसरे ईमेल को यूटिलाइज कर सकते हैं। मैं आपके लिए ये video बनाने के लिए एक नया अकाउंट बनाने जा रहा हूँ। मेरा ऑलरेडी Payoneer का अकाउंट है, इसलिए मुझे उन्होंने इजाज़त नहीं दी कि आप उसी ईमेल के ऊपर दोबारा अकाउंट बनाएं। तो आपके लिए जस्ट टेस्टिंग पर्पज़ के लिए मैं एक और जस्ट टेस्टिंग पर्पज़ के लिए मैं एक और ईमेल को यूटिलाइज़ करके साइन अप करूंगा। मुझे पता है कि Payoneer मेरे उस अकाउंट को अप्रूव नहीं करेगा क्योंकि ऑलरेडी मेरे डॉक्यूमेंटेशन के ऊपर मेरा Payoneer का अकाउंट चल रहा है। ये आपके tutorial पर्पज़ के लिए है, जस्ट आपको बताने की गर्ज से। तो आपने ईमेल डाला, ईमेल को दोबारा डाला, आपने डेट ऑफ बर्थ को सिलेक्ट किया और नेक्स्ट पे क्लिक किया। अब आपके पास नेक्स्ट आ गया ऑप्शन, आपने अपने कंट्री को सिलेक्ट करना है, अपना स्ट्रीट एंड होम एड्रेस देना है, आपने अपना सिटी एंड टाउन देना है, आपने अपना जिप या पोस्टल कोड देना है, आपने अपना मोबाइल नंबर देना है। ये सारी इन्फॉर्मेशन आपने करेक्ट देनी है जो आपको बाद में याद भी रहे। और अगर आप इस अकाउंट को Amazon के लिए यूटिलाइज़ करते हैं तो आपको Payoneer के बैंक अकाउंट, जो आपको Payoneer एक बैंक अकाउंट असाइन करता है, आपने उसकी स्टेटमेंट को अपने Amazon अकाउंट के साथ अटैच करना होता है वहाँ पे। और मतलब कि Amazon पे और Payoneer पे आपका अगर एड्रेस सेम है तो उस डॉक्यूमेंट्स को ऑथेंटिकेट किया जाता है। अगर किसी भी एक डॉट का, एक कोमा का या किसी भी एक चीज़ का फ़र्क आएगा आपके एड्रेस में Payoneer के और Amazon के, तो Amazon उसको अप्रूव नहीं करेगा। मोबाइल नंबर, नंबर डालने के बाद आपने सेंड कोड के ऊपर क्लिक किया, आपके पास थर्टी सेकेंड की ऑप्शन आती है। विद इन थर्टी सेकेंड अगर आपके पास कोड नहीं मौसूल होता तो आप दोबारा रीसेंड कोड के ऊपर क्लिक कर सकते हैं या कॉल मी की ऑप्शन आपके पास अवेलेबल आ जाती है, आप उसके ऊपर क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटेड कॉल आपके नंबर के ऊपर, जो आपने मोबाइल नंबर ऊपर दिया होगा उसके ऊपर एक ऑटोमेटेड कॉल आपके पास आएगी। उसमें आप एक कोड बताया जाएगा, वो कोड आप यहाँ पे एंटर करके इस फील्ड को जो कि रिक्वायर्ड फील्ड है वेरिफिकेशन कंप्लीट कर देंगे। आपके पास नेक्स्ट की ऑप्शन इनेबल हो जाएगी। आप जैसे ही नेक्स्ट की ऑप्शन को क्लिक किया आपने तो आपका यूज़र नेम जो आपकी ईमेल आईडी थी वो सबसे पहले आ गई, सेकंड टैब आपके पास पासवर्ड की आई, आप अपने पासवर्ड को इंटर करेंगे, पासवर्ड री इंटर करेंगे। आपने जहन नशीन रखना है कि मिनिमम सेवन करेक्टर आपके पास पासवर्ड में होने चाहिए, जिसमें एक न्यूमेरिक लाजमी है। फिर आप अपने सिक्योरिटी क्वेश्चंस को सिलेक्ट करेंगे। सिक्योरिटी क्वेश्चंस हमेशा वही सिलेक्ट करें जिनके आंसर आपको हमेशा याद रहें, ताकि कल आपके अकाउंट में अगर कोई प्रॉब्लम आता है, आप उसको रिकवर करना चाहते हैं, तो आपको याद रहे कि आपने क्या आंसर रखा था सिक्योरिटी क्वेश्चन का। फिर आप अपने इशूइंग कंट्री ऑफ आईडी को लिखेंगे, जैसे हमारा पाकिस्तानी आईडी है तो हम Pakistan को सिलेक्ट करेंगे, Pakistan से इशू होता है। नेशनल आईडी है मेरा आईडी कार्ड, मैंने आईडी कार्ड का नंबर डाला। उसके बाद फिर ऑप्शन आ जाती है कि आप अपना नाम अपनी लोकल लैंग्वेज में लिखेंगे। अगर आप Pakistan के अंदर हैं तो आपकी लोकल लैंग्वेज उर्दू है, तो आपके पास आपके कीबोर्ड में ऑप्शन होनी चाहिए, आपके लैंग्वेज टैब में आपने उर्दू को इनेबल करके रखना है। ये अकाउंट बनाने से पहले आपने फर्स्ट नेम में अपना उर्दू में नाम लिखना है, लास्ट नेम में भी उर्दू में ही नाम लिखना है। और उसके बाद फिर आपने नीचे जो नीचे जो कोड दिया गया है उसको आपने लिख के नेक्स्ट की ऑप्शन पे क्लिक करना है। तो आपके पास एक नेक्स्ट फॉर्म आ गया, एक नेक्स्ट पेज आ गया, जिसके अंदर आपकी बैंक इन्फॉर्मेशन, जो आपकी लोकल बैंक इन्फॉर्मेशन है वो आपने डालनी है। बैंक कंट्री आपका ओबियसली Pakistan होगा, आप Pakistan के अंदर बैठ के अकाउंट बना रहे हैं। करेंसी आपकी पीकेआर होगी, अगर आपका अकाउंट पीकेआर में है, Pakistan में सब अकाउंट पीकेआर होते हैं। अगर आपका डॉलर अकाउंट है तो आप उसमें डॉलर की सिलेक्शन कर सकते हैं, लेकिन पीकेआर अगर आपकी करेंसी है तो आपने पीकेआर को रखना है। फिर उसके बाद आपने यहाँ पे अपने बैंक को सिलेक्ट करना है कि जिस बैंक में आपका अकाउंट है उसमें सेलेक्ट करेंगे। अकाउंट होल्डर का नाम आपका बैंक में वही होना चाहिए जो आपका Payoneer के अंदर नाम है। अगर आपने अपने Payoneer का नाम डिफरेंट लिखा हुआ है और आपका बैंक टाइटल का नाम डिफरेंट है तो आप इस अकाउंट को क्रिएट नहीं कर सकते। आपका बैंक टाइटल आपका रियल नेम होता है जो आपके आईडी कार्ड के ऊपर है, तो आपने Payoneer के अकाउंट में भी आपने अपना रियल नेम ही लिखना है ताकि आपको बैंक वाली ऑप्शन पे आके परेशानी का सामना ना करना पड़े। फिर नेक्स्ट हमारे पास आई बैन की ऑप्शन है, आपने अपना अपना आई बैन नंबर लिखना है जो कि 24 करेक्टर का होता है। आप अपनी चेकबुक के ऊपर देख सकते हैं, आप अपने अकाउंट, अगर आपको नहीं पता आप अपने बैंक में जाके अपना आई बैन मालूम कर सकते हैं। आप यहाँ पे अपना आई बैन नंबर लिखेंगे और फिर हमारे पास दो चेक बॉक्स हैं, उनके ऊपर क्लिक करेंगे कि I agree to the terms and condition and privacy and cookie policy, I agree to the pricing and fees. आप इस इन टर्म्स एंड कंडीशंस को और प्राइवेसी एंड कुकी पॉलिसी को क्लिक करके इसको रीड कर सकते हैं। रीड करना बेहतर है। प्राइसिंग एंड फीस को भी आप क्लिक कर दें और इसके ऊपर आप इसको रीड करके फिर उसके बाद आप सबमिट पे क्लिक कीजिएगा। ये रीड करना इसलिए बेहतर होता है जब आप अकाउंट को यूटिलाइज़ करें तो आपको पता हो कि आपकी क्या फीसेस कटेंगी, क्या चार्जेस आपको Payoneer चार्ज करेगा जब आप पेमेंट Transfer करते हैं, रिसीव करते हैं या withdraw करते हैं, तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपकी प्राइसिंग एंड फी के लिंक के ऊपर आपको अवेलेबल हैं। इसके बाद आप सबमिट के ऊपर क्लिक करते हैं तो आपके पास एक और पेज आता है, उसमें आपको लिखा जाता है congratulation your Payoneer account application has been submitted successfully and is now being reviewed. इसका मतलब ये है कि आपको मुबारक हो, आप क्या आपकी Payoneer की एप्लीकेशन सक्सेसफुली सबमिट हो चुकी है और अंडर रिव्यू है, वो रिव्यू कर रहे हैं। इसका मतलब ये है कि आपका अकाउंट आपने फिल तो कर दिया लेकिन अभी तक कंफर्म नहीं हुआ, अभी तक क्रिएट नहीं हुआ। आपने अपनी एप्लीकेशन को कंप्लीट किया है, अब आपका रिव्यू इन प्रोसेस है। जैसे ही उनका रिव्यू कंप्लीट होगा तो आपके पास एक ईमेल कंफर्मेशन आती है with in few business days. आपको कंफर्म किया जाता है कि आपका अकाउंट बन गया है या आपकी एप्लीकेशन रिजेक्ट हो गई है। रिजेक्ट होने की सूरत वही हो सकती है अगर आपका कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी आपने डाल दी है जो कि उनके पॉलिसीज़ के ख़िलाफ़ है, या अगर आपका कोई भी Payoneer का अकाउंट पहले से है तो आपकी एप्लीकेशन को रिजेक्ट कर दिया जाता है। वहाँ से आपका लीगल नेम चेक किया जाता है, आपके बैंक की इंफॉर्मेशन को देखा जाता है, आपके ईमेल को देखा जाता है। तो ये सारी ऑप्शंस को मैच किया जाता है। अगर कोई भी ऑप्शन आपकी मैच करती है तो आपके अकाउंट को रिजेक्ट कर दिया जाता है।
तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा कि कैसी लगी आपको मेरी ये वीडियो। अगर अभी तक आपने मेरा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पे क्लिक कीजिए ताकि आपको मज़ीद आने वाली नई वीडियोस की अपडेट मिलती रहे। आज के लिए इतना ही, अल्लाह हाफिज़।